डियर चिल्ड्रन, मैं दुलार चंदा स्वागत करता हूं आप सभी का। बच्चों, आप लोगों ने लोभ से संबंधित बहुत सारी कहानियां पढ़ी होंगी। लालच बुरी बला है, इस तरह की कहानी आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा और उसी से संबंधित आज एक चैप्टर ऐसा दिया हुआ है। तो आइए हम लोग देखते हैं इस चैप्टर में किस प्रकार की कहानी है। यह है चैप्टर 13 और ये क्लास 3 का इंग्लिश बुक है। चैप्टर का नाम है No Vice Like Avarice. Vice का मतलब होता है बुराई और लाइक जैसा, एवराइस का मतलब हो गया लोभ, लोभ जैसी कोई बुराई नहीं। तो यहाँ लालच के बारे में बतला रहा है, लोभ लालच एक ही चीज़ होता है। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। There was a fisherman, एक मछुआरा था। His name was Babulal, उसका नाम बाबूलाल था। He was very poor, he used to catch fish and sell in the market. वह बहुत ही गरीब था और वह रोज़ मछलियाँ पकड़ता था और उसे मार्केट में बेच दिया करता था। This was the only source of livelihood for his family. अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए यही एकमात्र साधन था उसके पास। He was poor, वह गरीब था, बट जेंटल एंड ऑनेस्ट, लेकिन वह एक नेक व्यक्ति था और ईमानदार व्यक्ति था। On the other hand his wife was very greedy, और दूसरी तरफ उसकी पत्नी जो थी वो बहुत ही लालची थी। Once Babulal could not catch even a single fish. एक बार क्या होता है कि बाबूलाल कोई भी मछली पकड़ नहीं पाता, एक भी मछली पकड़ नहीं पाता। सो he was sad, इसीलिए वह उदास हो जाता है। Anyhow he could catch one fish in the evening, और शाम होते होते वह किसी तरह से एक मछली पकड़ लेता है। It was a very big fish, यह एक बहुत ही बड़ी मछली थी। It said to fisherman, और मछली कहती है उस मछुआरे से, I am the queen of all the fishes here, यहाँ पे जितनी भी मछलियाँ हैं मैं उन सब का क्वीन फिश हूँ, रानी मछली हूँ। प्लीज़ don't kill मी, इसीलिए कृपया करके मुझे मत मारो। The fisherman said, तो फिशरमैन बोलता है मछुआरा कि I can't live, मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता। If I leave you, अगर मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ, there will be nothing to eat for me and my family, तो फिर अगर मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ तो फिर मेरे लिए और मेरे परिवार के लिए कुछ भी खाने की चीज़ें नहीं बचेगा। तो आगे क्या बोलता है, the fish said, और मछली बोलती है प्लीज़ don't kill मी, कृपया करके मुझे मत मारो। I will fulfil your all needs, मैं तुम्हारी सारी ज़रूरतों को पूरा कर दूंगी। ऐसा जब बोलती है फिर क्या होता है, the fisherman Babulal threw the fish into the river and he came back home with empty hand. मछुआरा बाबूलाल उस मछली को नदी में छोड़ देता है, उसमें नदी में ही फेंक देता है और वापस घर खाली हाथ आ जाता है।
He told his wife about this occurrence, और अपनी पत्नी से इस घटना की बात वो कहता है। She became very angry, और वह सुन के काफ़ी गुस्सा हो जाती है। But when Babulal told her that the fish could give anything she wanted, वह बाबूलाल अपनी पत्नी को बतलाता है कि जो कुछ भी चाहिए हमें वो मछली हमें वो पूरा कर देगी, हमारी आवश्यकताओं को वो पूरा करेगी। She became quiet, वह शांत हो जाती है। She told her husband, और फिर वह अपने पति से बोलती है, go to the fish and ask for a house as we are in need of a house. फिर उसकी पत्नी बोलती है कि मछली के पास जाओ और उससे कहो कि हमें एक घर की आवश्यकता है, हमें एक घर दे। Next day Babulal went to the river and said to the fish, और अगले दिन बाबूलाल नदी में जाता है उस मछली के पास और बोलता है, we are poor and have no house to live in, कि हम लोग गरीब हैं और हमारे पास रहने के लिए कोई घर नहीं है। Please give us a big house, कृपया करके एक बड़ा घर हम लोगों को दे दो। The fish said, तो फिश मछली जो होती है वो बोलती है, go home and you will find a new big house, कि घर वापस चले जाओ और अपने घर के जगह में तुम जहाँ पे तुम्हारा छोटा घर था वहाँ पे तुम एक बड़ा घर पाओगे। When Babulal reached home, जब बाबूलाल घर वापस आता है, he was surprised and pleased to see a big and beautiful house in place of very poor hut. वह देखकर आश्चर्यचकित हो जाता है, उसका जो छोटा सा कुटिया था वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा और सुंदर घर बना हुआ होता है। His wife was very delighted, और उसकी पत्नी बहुत खुश हो जाती है। और आगे क्या है, After some days Babulal's wife said her husband, कि कुछ दिनों बाद बाबूलाल की पत्नी अपने पति से बोलती है, I want a bigger house with more money, please go to the fish, कि मैं एक और बड़ा घर चाहती हूँ जिसमें बहुत सारा पैसा हो, कि कृपया करके आप उस मछली के पास जाइए। फिर आगे क्या है, Babulal again went to the fish and said, Babulal फिर उस मछली के पास चला जाता है और वह कहता है, we want a bigger house with lots of money, कि हम लोग एक और बड़ा घर चाहते हैं जिसमें बहुत सारा पैसा हो। The fish said, go back home and you will find a bigger house with lot of money, कि तुम वापस घर चले जाओ, तुम पाओगे कि एक बहुत बड़ा घर तुम्हारे पास है और उसमें बहुत सारा पैसा होगा। When the fisherman returned his home, he found a bigger house with lots of money as the queen fish said. वह जब वापस घर जाता है तो वह देखता है कि बहुत बड़ा घर, उसका घर परिवर्तित होकर चेंज होकर बहुत बड़ा घर बन गया है और उसमें बहुत सारा पैसा हो गया है, जैसा कि रानी मछली ने बोली थी। The fisherman and his family become very happy. Fisherman, मछुआरा और उसका परिवार बहुत ही खुश था। They became rich, वे बहुत ही अमीर हो गए थे।
Some months passed away, कुछ महीना बीतता है। Babulal wife was very greedy, Babulal की वाइफ बहुत ही, उसकी पत्नी बहुत ही लालची रहती है। She wanted more money and the largest house, वह और पैसा चाहती है और सबसे बड़ा घर चाहती है। So she again said to her husband, इसीलिए वह फिर से अपने पति से बोलती है, please go once again for more money, कि कृपया करके एक बार और जाओ और अधिक पैसा के लिए। Jewels and the biggest house, jewellery आभूषण वगैरह जो होता है ज्वेलरी के लिए और सबसे बड़ा घर के लिए, बिगेस्ट हाउस। एक बार और वो अपने पति को भेजती है। The fisherman said to his wife, और मछुआरा जो होता है वो अपनी वाइफ से कहता है, now we have everything, अब हमारे पास सब कुछ है। So we must not be greedy, इसीलिए हमें और अधिक लालच नहीं करना चाहिए। His wife become sad and angry, वह उदास हो जाती है और गुस्सा हो जाती है। एट दिस, इस बात पे वह उदास होकर गुस्सा हो जाती है। So the fisherman had to go to the queen fish, इसीलिए फिशरमैन जो होता है वो फिर से उस मछली के पास चला जाता है। फिश अगेन अनविलिंगली, अनमने मन से, उसको जाने की इच्छा नहीं होता है लेकिन फिर भी वो चला जाता है। The queen fish found the fisherman sad, और जब वह वहाँ पहुँचता है तो क्वीन फिश देखती है कि फिशरमैन जो है वो सैड है, उदास है। ही आस्क्ड द रीजन, वो पूछती है कि आखिर बात क्या है, क्यों उदास हो। द फिशरमैन टॉल एवरीथिंग, तो फिशरमैन जो होता है वो सब कुछ उसको कह के सुना देता है जो उसकी पत्नी बोलती है। द क्वीन फिश सेड, तो रानी मछली क्या बोलती है, your wife is very greedy, वो रानी मछली बोलती है कि तुम्हारी पत्नी बहुत ही लालची है। She can never be happy, वह कभी भी खुश नहीं हो सकती। Go home do hard labour, कि घर वापस चले जाओ और कड़ी मेहनत करो, and you will be happy, और इस प्रकार से तुम खुश हो जाओगे, अपनी ज़िंदगी में सफल हो जाओगे। The fisherman came back, fisherman वापस आ जाता है। He saw that there was only a hut in place of a beautiful house, वह जब आप वापस आता है तो देखता है जहाँ पे बहुत बड़ा सुंदर घर था वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ उसका पुराना पहले वाला कुटिया जो झोपड़ी था वही रह जाता है। हिज वाइफ वाज क्राइंग, उसकी पत्नी चिल्ला चिल्ला के रोती है। Now all the family members were sad, और परिवार के जितने भी सदस्य रहते हैं वे सभी उदास रहते हैं। Now Babulal with his wife began to do hard labour, और अब बाबूलाल और उसकी पत्नी दोनों मिलकर काफ़ी कठिन परिश्रम करते हैं। Soon again they became rich and happy, और जल्द ही वे अमीर हो जाते हैं और उन फिर से वे खुश हो जाते हैं, खुशहाल ज़िंदगी जीने लगते हैं। इट इज़ राइटली सेड, यह सच ही कहा गया है, No Vice Like Avarice, लालच जैसी बुराई कोई नहीं होता, लोभ जैसा बुराई कुछ भी नहीं होता। तो हमें इस कहानी से यह शिक्षा मिलता है कि किसी भी तरह से हमें लालच नहीं करना चाहिए, हमें आगे बढ़ने के लिए मेहनत करना चाहिए और मन लगाकर अपना पढ़ाई करना चाहिए, जो काम कर रहे हैं उसको करना चाहिए। यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है।
ये है इस चैप्टर का कुछ न्यू वर्ड्स दिया हुआ है जिसको पढ़कर आपको याद कर लेना है। और आगे यहाँ पे ये है इस चैप्टर का मेन क्वेश्चन, यहाँ पे 1 नंबर है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। इसके आगे और भी क्वेश्चन देखते हैं। और इसमें और क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पे जे नंबर तक दिया हुआ है, इसका मतलब है 10 क्वेश्चन दिया हुआ है। और क्वेश्चन नंबर 2 में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, इसमें भरना है। क्वेश्चन नंबर 3 में give one word for the following group of words, इसमें देना है, जैसे कि वन हु कैच फिश, तो जो मछली पकड़ता है उसको फिशरमैन कहते हैं। वन हु सेल्स मिल्क, जो दूध बेचता है उसको मिल्कमैन कहते हैं। इस तरह से आगे दिया हुआ है। और, और इसके आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 में fill in the gaps with suitable preposition, यहाँ पे ग्रामेटिकल क्वेश्चन दिया हुआ है, ये, अ, हेल्प बॉक्स दिया हुआ है इसका, इससे चुन कर इसमें भरना है, ये क्या भराएगा इसमें। और फिर पिक्चराइज दिया हुआ है, यहाँ पिक्चर देख के इसको नाम लिखना है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका क्वेश्चन आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 13 का question answer. Answer the following questions. What was the name of fisherman? The name of the fisherman was Babulal. What was the source of livelihood of the fisherman? He used to catch fish and sell in the market. This was the only source of livelihood of the fisherman. Why did the fisherman leave the queen fish? The fisherman left the queen fish because she requested him not to kill her. She would fulfill all his needs. What did Babulal do on the request of queen fish? Babulal threw the queen fish into the river. What was the first demand of fisherman's wife? The first demand of fisherman's wife was a house. What was the second demand of fisherman's wife? The second demand of fisherman's wife was a bigger house with lots of money. What did the fisherman say to his wife on his third demand? The fisherman told his wife that then they had everything, so they must not be greedy. What did the queen fish said to the fisherman hearing his third demand? The queen fish said on his third demand that his wife was very greedy, she could never be happy. She requested him to labor hard, would be happy. Why was fisherman's wife crying? His wife was crying because there was only a hut in place of their beautiful house. How did the fishermen become rich again? They began to do hard labor. Soon again they became rich and happy. Question number 2 में fill in the blanks ये भरने के लिए दिया गया है, तो यहाँ पे इसका डायरेक्ट आंसर दिया गया है, यहाँ पे आप देखकर इसको भर सकते हैं अपने बुक में। और क्वेश्चन नंबर 3 में भी डायरेक्ट आंसर दिया गया है और यहाँ पे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखने के लिए कहा गया है और इसको देखकर आप लोग अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में एक ग्रामेटिकल क्वेश्चन दिया हुआ है जिसमें प्रीपोजिशन भरना है और इसको भी डायरेक्ट आंसर दिया गया है, आप इसको देखकर आराम से अपने बुक में भर सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी पढ़ाई में मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए। इसी तरह के और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।